नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल AsclepiusAyurveda में। दोस्तों आज के सेशन में हम आपको बताएंगे AWPL company में अपनी I-Card को हम कैसे बनाएं, कैसे नया फ़ोटो डालें, कैसे पुराने फ़ोटो को कैसे चेंज चेंज। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ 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 आप सभी से रिक्वेस्ट है, लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें इस चैनल को। मैं इस चैनल पर लेकर आता रहता हूं AWPL के टेक्निकल नॉलेज और AWPL के सभी प्रोडक्ट्स के बारे में। साथ ही साथ मैं उनमें उनके डिस्क्रिप्शन में PDF फाइल भी डालता रहता हूं, आप डिस्क्रिप्शन में जाके उस PDF फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम AWPL की साइट को खोलेंगे और वहां पर लॉगिन करेंगे। जो भी हमारा यूज़र आईडी और पासवर्ड, लॉगिन आईडी और पासवर्ड मिला है उस आईडी से हम लॉगिन करेंगे। ये लॉगिन करने के बाद ही हमारा जो भी I-Card में फ़ोटो चेंज करना है या नया फ़ोटो डालना है ये पॉसिबल हो सकता है। तो आइए दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और लॉगिन करते हैं। ये हमारा पेज खुल गया है। यहाँ पर हम दोस्तों जाएंगे यूज़र लॉगिन में। हमने कुछ लॉगिन सेव किया हुआ है। ये मेरा लॉगिन आईडी है, मैंने सेलेक्ट किया। दोस्तों आप देख सकते हो ऊपर में लॉगिन आईडी है, नीचे में पासवर्ड है और अब हम सबमिट करेंगे इसको। जैसे ही हम सबमिट करेंगे welcome to Asclepiuswellness का एक पेज खुलेगा जिसमें सबसे लास्ट में हम जाएंगे और इंटर पैनल पर क्लिक कर देंगे। इंटर जो बटन बना है उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही मेरा नेक्स्ट पेज खुलेगा। यदि रिपर्चेज बचा हुआ है तो वो भी मेरा ऑप्शन आएगा कि मेरा रिपर्चेज कब तक करना है, उसको मैं क्लिक करके क्लिक करने के बाद हमको यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा नाम दिखा रहा है और मेरा एक फ़ोटो भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर, आप देख सकते हो दोस्तों। इसके बाद हम माई प्रोफाइल में जाएंगे। माई प्रोफाइल में जाने के बाद दोस्तों हम यहाँ से I-Card को डाउनलोड कर सकते हैं I-Card ऑप्शन पे क्लिक करके। आप देख सकते हो दोस्तों थोड़ा सा प्रोसेस स्लो है इसका। माई प्रोफाइल पे हम क्लिक करेंगे और अब हम I-Card ऑप्शन पर जाएंगे। I-Card पर क्लिक करते ही मेरा I-Card खुल जाएगा डाउनलोड करने के लिए, लेकिन हमको डाउनलोड नहीं करना है। ये देख सकते हो आप, मैं जूम कर रहा हूँ इसको, ये मेरा कार्ड पर फ़ोटो है। अब इसको हमको चेंज करना है कि हम इसे कैसे चेंज करेंगे। तो दोस्तों हमको इसमें जाना है। सबसे पहले डैशबोर्ड है, माई प्रोफाइल है, ट्रिप बोनांजा है, उसके बाद फ़ोटो गैलरी है। फ़ोटो गैलरी के बाद दोस्तों ये मेरा है अपलोड फ़ोटो, ब्रैकेट में I-Card लिखा है, इसी पर हमको क्लिक कर देना है। जैसे ही हम अपलोड फ़ोटो पर क्लिक करेंगे एक नेक्स्ट पेज खुलेगा और उस पेज में हमको ये दोस्तों आपके सामने पेज खुल गया। इसमें आपको देख सकते हैं मेरा यूज़र आईडी है, मेरा यूज़र नेम है। इसके बाद नीचे में अपलोड फ़ोटो बना हुआ है।
ब्राउज है और ये मेरा फ़ोटो जो पहले से अपलोडेड है वो दिखाई दे रहा है। हमको यहाँ पर ब्राउज ऑप्शन जो बना हुआ है उस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम ब्राउज पे क्लिक करेंगे एक बॉक्स आएगा चूज़ एन एक्शन। दोस्तों यदि हमको इंस्टेंट फ़ोटो देना है तो यहाँ कैमरा ऑप्शन है, कैमरा के द्वारा हम अपना फ़ोटो खींच कर डाल सकते हैं। नहीं तो यदि फ़ोटो पहले से सेव्ड है गैलरी में तो हम फाइल्स ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम फाइल्स ऑप्शन पे क्लिक करेंगे फाइल्स गैलरी हमारी खुलेगी, गैलरी पर जाएंगे और ये हम चले गए गैलरी पर। गैलरी पर जाते ही हम अपना फ़ोटो जहाँ भी हम रखे हैं उस फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद थोड़ी देर प्रोसेस होगा, आप देख सकते हो स्क्रीन पर ये प्रोसेस हो रहा है। आफ्टर प्रोसेसिंग हमारा फ़ोटो स्क्रीन पर दिखाई देने लगेगा। ये दोस्तों देख सकते हो आप नीचे में मेरा फ़ोटो आ गया जो अभी मैंने सेलेक्ट किया है। अब इस फ़ोटो को हमको करना क्या है, स्क्रीन पे जो आप ब्लू कलर का अपलोड बटन देख रहे हो दोस्तों, हाँ, इस बटन पे हमको क्लिक कर देना है। जैसे ही हम अपलोड बटन पे क्लिक करेंगे प्रोसेसिंग होगा। प्रोसेसिंग होने के बाद मेरा फ़ोटो जो है वो सेव हो जाएगा। इसको हम चेक कैसे करेंगे, तो इसको चेक करने के लिए हम वापस वो जो तीन बटन बने हुए हैं, तीन लाइंस, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो जहाँ पर मेरा पहले ब्लैक कलर के शर्ट में फ़ोटो था वो चेंज होके अभी करंट मैंने जो चूज किया फ़ोटो वो फ़ोटो आ गया। हम यहाँ पर अपना I card भी देख सकते हैं। I card option पे जाके तो उसके लिए हमको पहले माई प्रोफाइल पर जाना होगा। माई प्रोफाइल पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे I card option खुलेगा। देख सकते हो आप I card option पे अब हमको क्लिक करना है। I card पे क्लिक करते ही फिर से मेरा जैसे पहले I card के लिए खुला था वो ऑप्शन फिर खुल जाएगा, लेकिन हमको यहाँ डाउनलोड नहीं करना है। देख सकते हो आप, मैं इसको जूम कर रहा हूँ, ये मेरा जो अभी फ़ोटो मैंने सेलेक्ट किया वो फ़ोटो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। दोस्तों ये मेरा AWPL company का I-Card है। कैसे मैं अपनी नई फ़ोटो भी इसमें डाल सकता हूँ और इस फ़ोटो को चेंज करके दूसरा फ़ोटो भी डाल सकता हूँ। तो I hope दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।